दोस्तो बुदवर 22 माई को एक खबर आती है कि अचानक से सारू खान की तवियत बिगड गई है बताया गया कि उन्हें हीट एश्टॉक आया मतलब लू लग गई है सारू खान तो बच गया लेकिन इस वीडियो को देखिए दोस्तो यहाँ वीडियो बिहार का है देखिए बच्चे इस भीसंग गर्मी के वज़ा से कैसे बिहोस हो रहे हैं इन सारे आर्टिकल्स को देखिए दोस्तो दिल्ली में पूँचा 52 डिग्री सेसियस तपमान इस वीडियो को देखिए दोस्तो गर्मी इस कदर कि ट्रांसफर्मर तक को पानी डाल ठंडा करने की नौबत आ गई हर बढ़ते साल चाहे बात 20 से 21 का हो 21 से 22 का हो या 2022 से 2023 का हो या 2030 से 2024 का हो हर साल सिर्फ एक ही खबर इस बार कुटा गर्मी का सारा रिकॉड इस वीडियो को देखिए दोस्तो हर दोस्तो इस बार इतनी गर्मी कि पक्षी भी बेहोसो कर नीचे गिर रहे हैं जब इंसानों का ये हाल है तो भला इन बेजुबानों को कौन पूछता है इस वीडियो को देखिए दोस्तो राजस्थान का है गर्मी इतनी भ्यंकर कि रेत तक उबलने लगी फिर बड़ा सवाल आता है कि आखिरकार इस बढ़ती ही गर्मी का वज़ा क्या है इसके दो मुख्य वज़ा है पहला तो एंत्रोपोजोनी मतलब जिसका जिम्यदार इंसान है और दूसरा एक नेचुरल प दूसरे के अपोजिट होते हैं और दोनों ही अपोजिट क्लाइमेट चेंस रिप्रेजेंट करते हैं दो हजार चौबीस में हमारी प्रित्वी एसे ही एक अल नीनो इफेक्ट से बुजर रही है इस साइकल का नाम है अल नीनो साउथर्ण ओसीलेशन इन एसो पैसिफिक ओस वेस्ट से इस्ट की तरफ प्रोटेट करती है जीसे कोरोलीस इफेक्ट भी बोला जाता है जिसके वज़ा से पैसिफिक ओसियन का पानी ऑस्ट्रिलिया के तरफ फ्लो करने लगती है और जो पानी नीचे से उपर की तरफ आती है वो ज्यादतर ठंडा होती है इनकंप्रिज अस्ट्रेलिया के तरफ गई है वो जल्दी वास्प में बदल जाएगी जिसके वज़ा से हमें अस्ट्रेलिया के तरफ बारिस देखने मिलती है अब होता क्या है ये ट्रेड बिंस कभी कभी बहुत ही कमजोर पड़ जाती है जिसके वज़ा से जिस गर्म पानी को अस्ट्रेल 20 में हमें भ्यंकर वाइड़ फायर अस्ट्रेलिया में देखने मिला था, और ला नीना इफेक्ट तीक इसके विप्रीत होता है, जिसके वज़ा से साइक्लोन, थंडर एस्टॉर्म, हेल एस्टॉर्म, भारी बारिस और बार्ट जैसी समस्या देखने मिलती है, यह दोनों ही इ इंक्रीज हो रहा है जिसे ग्लोबल वार्मिंग भी बोला जाता है और इसी ग्लोबल वार्मिंग के वज़ा से ये दोनों इफेक्ट चो कि एक निचुरल साइकल है वो हमें इतने एक्स्ट्रीम लेवल पे देखने मिल रहा है इंडियन एक्सप्रेस में छपी इस रिपोर्ट भी बोलते हैं इसमें सरीर के अंगों को बहुत ही नुक्सान पहुंचता है सबसे ज्यादा असर किड़नी पर पड़ता है क्योंकि सरीर से सारा पानी निकल जाने के बाद जो हमारा सरीर है वो भी हाइड्रेट हो जाता है फिर इंसान बेहोस हो जाता है और एसे में इंसान क की मौत भी हो सकती है कैसे पता चलेगा कि हमें ही टेस्टोक आया है तो इसके लक्षन क्या-क्या है वहला सरीर का एकदम से गर्म और लाल हो जाना दूसरा एसकीन का ड्राई हो जाना तीसरा सरीर से पसीना आना बिल्कुल ही बंद हो जाना चौथा चक्कर आना और पांचवा दिल की धड़कने तेज हो जाना तो फिर बड़ा सवाल आता है कि आखिरकार हम ही टेस्टोक से बचे कैसे इससे बचना इतना भी मुश्किल नहीं बस आपको बेहोस होने से पाले किसी भी तरीके से अपने बड़ी को ठंड़ा करना पड़ेगा इससे बचने के लिए एक द किसी भी तरीके से तो उसे आपके बड़ी को बिटामिन सी और बिटामिन ए मिलता है जो लू से आपको बचाय रखेगा बिटामिन ए और बिटामिन सी हेयर और एसकीन के लिए भी बहुत फैदेमन्द होता है लेकिन हम कितना भी उपाय कर ले इस पुद्रत के कहर के सामने ह हमारा सारा उपाय बहुत ही छोटा नजर आता है इस बढ़ती हुई गर्मी का सबसे बढ़ा कारण है तो वो हम है और हमारी बढ़ती आबादी और इस बढ़ती हुई है टेर जंगलों को खत्म किया जा रहा अगर इसी तरीके से जंगलों को खत्म किया गया तो सिर्फ 300 सालों में हमारी धर्ती पे एक भी प्रीड पौधा नहीं बचेगा और इंसान को जीने के लिए कम से कम 19.5% औक्सीजन चाहिए और फिलहाल हमारी धर्ती पे 20.9% औक्सीजन है और अगर इसी तरह इन पेडों को काटा गया तो आने वाले सिर्फ 80 साल में हमारी धर्ती से 2% औक्सीजन कम हो जाएगा मतलब साफ है इंसान को सांस लेने के लिए कम से कम 19.5% औक्सीजन चाहिए लेकिन 80 साल बाद हमारी धर्ती पे सिर्फ 18.9% औक्सीजन बचेगा और 18.9% औक्सीजन में इंसान सांस नहीं ले सकता और फिलहाल हमारी प्रेथ्वी पे जो पुदरत का कहर बरस रहा है उसके पीछे कही ना कही इन पेडों का काटा जाना भी एक मुख्य कारण है और सिर्फ एक यहीं खत्रा नहीं है जो हमारी धर्ती पे मंडरा रहा जिसके वज़ासे हमारी धर्ती पे ऑक्सीजन कम होने वा पत्म हो रहे हैं वैसे ही समुंद्र में मौझूद फाइटो प्लेंक्टॉन के भी एक बहुत ही बढ़ा खत्रा मंडरा जो आपको हमारे नेक्ष्ट वीडियो में देखने मिलेगा अभी तो गर्मी से हम सिर्फ परिसान हो रहे हैं बहुत जल्द देखिए क्या-क्या होता है बीना ऑक्सिजन आपको भी पता है कि कोई भी इंसान पांच मिनट से ज्यादा जिन्दा नहीं रहा सकता पता नहीं आप दिल्ली के ऑक्सिजन बार में कभी गय हो की नहीं लेकिन वहाँ पैसे देने पड़ते हैं सुध ऑक्सिजन लेने के लिए आप इमेजीन करो आने वा और जल को काफी प्रदूसित कर दिया है जल तो इसकदर प्रदूसित हो चुका है कि हमें 20 रुपया का बोटल खरीद कर पानी पीना पड़ रहा और बहुत जल ऑक्सिजन भी विखने वाला है जिसकी सुरुआत तो दिल्ली में कप की हो चुकी है ऑक्सिजन बार खुल कर सि ऑक्सिजन की कमी से मरेंगे और मरना भी चाहिए कि यहीं लोग जिम्मेवार हैं आज जो हमारी धर्ती का या सिच्वेशन है इसके लिए ये लोग मतलब आप मैं हम सब नमानी गंगे याद होगा आपको हमारी सरकार बहुत ही सुर्खिया बटूरी थी गंगा को साफ कराने के नाम पर 20,000 करोर उपए का फंड एलोट भी कर दिया गया जिसमें बहुत बड़े बड़े कम्पनी सामील थे और आप आज जाके हकिकत देखो ना क्या गंगा साफ हुई बिल्कुल ही नहीं आज जिस हालत में हमारी गंगा नदी है उससे भी कहीं बत्तर इस्तिती था कभ भूख हर्ताल किया था गंगा को साफ कराने के लिए आखिरकार वो भूख के वज़ा से मर गये हला हम कैसे एक्सपेक्ट करे भारत में कि किसी साइंटीस्ट को इतना तवज्जु दिया जाएगा एसे देश में जहां एक साइंटीस्ट से ज्यादा तो हम बभाव पर यकिन करते हैं सो यह सोचना भी बेवकूफी होगा कि हमारे देश की सरकार को रत्ती भर भी फर्क पड़ता है हमारे देश के साइंटीस्ट भूख हर्ताल करके मरे या जिन्दा बचे लाइव एक्जामपल आपको लबदाख में देखने मिल जाएगा सोनम वांचुक जो कि एक सा क्या किसी ने एक बार भी सरकार से सवाल पुछा कि आज इलेक्शन में नमानी गंगे का स्लोगन कहां चला गया बीस हजार करो रुपए जो नमानी गंगे के नाम के फंड एलोट हुआ था आखिर वो पैसे कौन खा गया वो पैसे गया कहां आज पानी भीक रहा अगर गंग की जो जल है वो साफ हूँ 2024 में यह बिजनस 1.02 UST डॉलर का है जो कि 2029 तक 1.72 UST बिलियन डॉलर का हो जाएगा मतलब सिर्फ 4 सालों में हमारे देश की जो जल है वो 50% से ज्यादा दूसित होने वाली है तो दोस्तों क्लाइमेट क्रैसिस का आप ये 2nd एपिसोड देख रहे इन लाखों की भीड में हम कहां गूम हो जाएंगे फिर आपसे दुबारा कभी मिले या ना मिले तब तक के लिए जैन